तो आइए हम संख्या पद्धति का एक नया टॉपिक समांतर श्रेणी के बारे में पढ़ते हैं। आइए देखते हैं समांतर श्रेणी क्या होती है। तो इसका अंग्रेजी होता है arithmetic progression, समांतर श्रेणी। अब आइए आप देखते हैं अनुक्रम। अनुक्रम क्या होता है? यदि किसी संख्या के समूह को लिखने में एक निश्चित नियम का पालन किया जाता है उसे अनुक्रम कहते हैं। अनुक्रम सीक्वेंस क्या होता है? यदि किसी संख्या के समूह को लिखने के लिए एक निश्चित नियम का पालन किया जाता है उसको क्या कहते हैं? अनुक्रम कहते हैं। अगर एक निश्चित नियम, अगर सीक्वेंस एक निश्चित नियम रहेगा, अगर समूह में एक निश्चित नियम का पालन करेगा, तब वह कहलाएगा क्या? अब वह कहलाएगा अनुक्रम। जैसे जैसे दो है, चार है, छः है, आठ है, दस है। तो इस प्रकार का एक सीक्वेंस ये बन रहा है तो क्या है? तो ये कहलाएगा आपका अनुक्रम। क्यों? देखिए इसमें सीक्वेंस में क्या है, दो प्लस होता जा रहा है, यहाँ दो प्लस हो रहा है, यहाँ भी दो प्लस हो रहा है, तो ये क्या है, दो दो प्लस का एक श्रेणी बन रही है, या एक, एक निश्चित नियम बन रहा है दो दो का। दो दो का क्या बन रहा है, एक निश्चित नियम बन रहा है कि दो दो जोड़ने पर अगली संख्या प्राप्त हो रही है। तो इस समूह को क्या कहेंगे? इस समूह को अनुक्रम कहेंगे। क्या कहेंगे? तो अनुक्रम कहेंगे। आगे समझ में? अब आइए देखते हैं समांतर श्रेणी क्या होती है। अब ऐसी श्रेणी के पदों को जिनमें प्रत्येक पद में कोई नियत संख्या जोड़ने से या जोड़ने से या घटाने से प्राप्त होता है, समांतर श्रेणी कहलाती है। क्या कह रहा है? कह रहा है कि यदि कोई अनुक्रम है, कोई अनुक्रम दिया है या कोई एक श्रेणी दी है, उस श्रेणी में कोई संख्या जोड़ने पर अगली संख्या प्राप्त हो रही है या घटाने पर अगली संख्या प्राप्त हो रही है। जैसे तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, तो इस तरह से आगे बढ़ते जा रहे हैं। तो इसमें क्या है, तो इसमें हम तीन जोड़ेंगे, तीन जोड़ेंगे तो ये अगली संख्या प्राप्त हो रही है। फिर इसमें तीन जोड़ रहे हैं तो ये अगली संख्या प्राप्त हो रही है। फिर इसमें तीन जोड़ रहे हैं तो अगली संख्या प्राप्त हो रही है। कह रहा है कि श्रेणी के पदों को जिनके प्रत्येक पद में कोई नियत संख्या, कोई नियत संख्या क्या है, इसमें नियत संख्या क्या है, तो तीन जोड़ने पर प्राप्त हो रहे हैं, तीन जोड़ने पर प्राप्त हो रहे हैं, तीन जोड़ने पर क्या है अगला संख्या, मतलब कि ये पूर्व पद है, इसमें तीन जोड़ने पर ये उसके अगली संख्या प्राप्त हो रही है।
तो इस प्रकार की श्रेणी को क्या कहेंगे? तो इस प्रकार की श्रेणी को हम समांतर श्रेणी कहेंगे। आई समझ में? ये तो क्या है, जोड़ने पर। अगर यही घटाने पर आता, जैसे बारह, इसी का उल्टा लिख देते हैं, पंद्रह पंद्रह, फिर नौ, फिर छः, फिर तीन। तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें तीन घटाने पर प्राप्त हो रहे हैं। ये सीक्वेंस क्या हो रहा है, तीन घटाने पर प्राप्त हो रहे हैं। देखिए ये तीन, ये तीन घटाने पर, या तो तीन, यदि तीन जोड़ने पर प्राप्त हो तो भी, अगर तीन घटाने पर भी प्राप्त हो रहे हैं यहाँ तो भी, ये दोनों श्रेणी क्या कहलाएगी, ये दोनों श्रेणी कहलाएगी हमारी समांतर श्रेणी। इसके पूर्व पद में कोई नियत संख्या जोड़ने पर या घटाने पर जो श्रेणी प्राप्त होती है, ये श्रेणी क्या कहलाती है, हमारी समांतर श्रेणी कहलाती है। अब इस नियत संख्या को सर्वांतर कहते हैं। अर्थात इसमें बताइए कि इसमें कितना जोड़ने पर प्राप्त हो रही है अगली संख्या, तो तीन ये जोड़ने पर प्राप्त हो रही है। तो जो है यहाँ तीन संख्या है, इसी को कहेंगे आप क्या, सर्वांतर। इसी तीन को क्या कहेंगे, सर्वांतर। यहाँ किसको कहेंगे, तो यहाँ माइनस तीन को कहेंगे सर्वांतर। तो जो संख्या जोड़ने पर या घटाने पर अगली संख्या प्राप्त होती है, वही संख्या हमारा क्या कहलाता है, सर्वांतर होता है। वही नियत संख्या क्या होती है, हमारी सर्वांतर कहलाती है। अब समांतर श्रेणी को संक्षेप में क्या लिखते हैं, स बना के सुनना, श्रेय बनाकर सुनना, या अंग्रेजी में लिखेंगे तो उसे AP करके लिखेंगे, arithmetic progression. तो आपको अनुक्रम क्या होती है और समांतर श्रेणी क्या होती है, ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आइए आगे अध्ययन करते हैं। व्यापक पद।
व्यापक पद का मतलब क्या होता है? यदि कोई संख्या आपने पढ़ लिया है कि यदि किसी संख्या में यदि कोई संख्या दिया है, उस संख्या में कोई नियत संख्या जोड़ते जाएं या कोई नियत संख्या घटाते जाएं, तो जब इस प्रकार की कोई श्रेणी प्राप्त होगी वो हमारा समांतर श्रेणी होगा। तो मान लेते हैं कि ये पहला जो पद है आपका, पहला पद मान लेते हैं, पहला पद जो है आपका ए है और सर्वांतर, सर्वांतर हम मान लेते हैं क्या है, तो सर्वांतर हम मान लेते हैं कि डी। तो पहला पद को ए से दर्शाया जाता है, सर्वांतर को डी से दर्शाया जाता है। तो अगर हम समांतर श्रेणी का एक समांतर श्रेणी का एक पैटर्न बनाएंगे, एक सीक्वेंस बनाएंगे, तो हमारा क्या सीक्वेंस बनेगा? तो ये कहेंगे आप, आप ये कहेंगे कि ए हमारा हो गया संख्या, इसमें एक नियत संख्या, तो अभी बताए हैं कि जो नियत संख्या जोड़ा जाता है वही तो हमारा सर्वांतर होता है। तो अगली संख्या क्या होगी? तो अगली संख्या कहेंगे कि ए में हमने डी जोड़ दिया, फिर उससे अगली क्या होगा? तो ये कहेंगे कि इसी संख्या में डी फिर जोड़ दिया जाए, डी प्लस डी। अगली संख्या क्या प्राप्त होगी? आप कहेंगे कि इस संख्या में फिर डी जोड़ दिया जाए। उसी प्रकार आगे करेंगे ए प्लस डी, इस संख्या में क्या करेंगे? डी जोड़ देंगे, जोड़ दीजिए। इसी प्रकार ये क्या होगा, आगे भी श्रेणी चलती रहेगी। तो अगर इसे लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, ए ए प्लस डी कामा, इसे लिखेंगे ए प्लस, इसको क्या लिख सकते हैं, इसको कहेंगे कि टू डी लिख सकते हैं। इसको क्या लिखेंगे, तो लिखेंगे ए प्लस थ्री डी। इसको क्या लिखेंगे, तो लिखेंगे ए प्लस फोर डी। फिर यही सीक्वेंस हमारा क्या होगा, आगे बढ़ता जाएगा। इतनी बात समझ में आ रही है? अब देखिए ये प्रथम पद है, ये क्या है, द्वितीय पद, ये क्या है, तृतीय पद, ये चतुर्थ, ये पंचम, ये आगे इसी तरह ये सीक्वेंस बढ़ता जा रहा है। तो इसमें देखिए एक पैटर्न फॉलो कर रहा है, एक plus one minus one into D, यहाँ देखिए ए प्लस ये दूसरा है, ये दूसरा पद है, दो माइनस वन इंटू डी, ये फॉलो क्या कर रहा है, ए प्लस ये चौथा, ये तीसरा पद है, तीन माइनस वन इंटू डी, ये क्या फॉलो कर रहा है, ये चौथा है, ये चौथा पद है, ये क्या कर रहा है, तो ए प्लस चार माइनस वन इंटू डी, क्योंकि तीन को लिख सकते हैं ना, चार में से एक जाएगा क्या हो जाएगा तीन डी। यहाँ देखिए ये तीन में से एक जाएगा दो डी, ये दो में से एक जाएगा एक डी, यहाँ एक में से एक जाएगा जीरो, गुणा करेंगे तो जीरो, ये ए प्राप्त हो गया। इस प्रकार ये क्या देख रहे हैं, ये आगे सीक्वेंस बढ़ता जाएगा। ये तो बात समझ में आ गई। यदि हम मान लेते हैं कि लास्ट पद क्या होगा, हमारा यन होगा। अगर यहाँ मान लेते हैं कि अंतिम पद जो है, अंतिम पद यनवा पद है, मतलब टोटल कितना है, ये पहला दूसरा तीसरा ये डॉट डॉट कितने पद तक है, हम मान लेते हैं कि यन पद तक है, इसको मान लेते हैं यन पद तक होगा। तो यनवा पद कितना हो जाएगा, यनवा पद मतलब अंतिम पद, अंतिम पद को क्या दर्शाते हैं, तो अंतिम पद को दर्शाते हैं टी एन। टी से होता है टर्म पद, एन का मतलब कि यनवा पद, ठीक, इसे टी एन दर्शाते हैं। तो टी एन लास्ट पद अगर लिखे लिखना होगा तो लास्टवा पद यही तो इसी प्रकार तो लिखा जाएगा, ये तो रहेगा ही प्लस एन लास्ट पद, देखिए यहाँ पहला पद है तो पहला में से एक घटा है, तो एन है लास्टवा पद तो उसमें से एक घटेगा इंटू टी। ये बात समझ में आ गई। जैसे कि ये पहला पद में था तो एक में से एक घटा था, ये दूसरा पद है दो में से एक घटा था, इसी प्रकार एन पद है तो एन में से एक घटेगा इंटू डी। तो इसी पद को व्यापक पद कहते हैं। क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं व्यापक पद, व्यापक पद। ये क्या है, तो ये टी एन क्या है, तो ये कहेंगे टी एन हमारा अंतिम पद है, अंतिम पद। तो इसी टी एन को हम लिख सकते हैं, अंतिम पद को यल से दर्शाया जाता है। अंतिम पद को किससे दर्शाया जाता है, यल से दर्शाया जाता है। तो इसे यल बराबर भी अंतिम पद बराबर लिख सकते हैं A plus N minus one into D.
अब समझ में आ गया? तो ये टी एन कहाँ से आया, ये फार्मूला कहाँ से निकल कर आया, A plus N minus one into D, ये आप इस सीक्वेंस से निकाल सकते हैं। तो यहाँ याद करने वाला कोई बात तो है नहीं। तो ये आप निष्कर्ष ध्यान रखेंगे कि अंतिम पद बराबर क्या होता है या टी एनवा पद बराबर क्या होता है, A plus N minus one into D. ठीक, आइए इससे संबंधित कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे अब देखिए, जिस श्रेणी का एनवा पद टू एन माइनस वन है तो उसका सातवां पद क्या हो। क्या कह रहा है यह? कह रहा है कि टी एन बराबर कितना है, टू एन माइनस वन। क्या कह रहा है? तो एनवा पद जो है यह टू एन माइनस वन है। तो पूछ रहा है क्या कि उसका सातवां पद ज्ञात कीजिए। तो टी के जगह पर क्या लिखना है, तो टी के एन के जगह पर अब एन न रहकर क्या होगा, अब क्या लिखना है, अब लिखना है सेवन। अब ज्ञात करना है कि इसका मान क्या होगा। तो कुछ नहीं करना है, जहां एन है उसके जगह पर क्या लिख दें, सात लिख दें। तो ये क्या हो जाएगा, ये चौदह हो जाएगा, चौदह में से एक जाएगा, क्या हो जाएगा ये तेरह। तो सातवां टर्म का ये सातवां पद कितना हो जाएगा, तो सातवां पद कितना हो जाएगा, तो हमारा तेरह हो जाएगा। ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए दे रहा है ये कि ए एन, ए एन का मान कितना दिया है, ए एन का मान दिया है आपका एन माइनस वन टू एन, ये क्या होगा थ्री प्लस एन, यही है। तो कह रहा है कि, कि ए एन, ए एन का मतलब कि यहाँ ए का मान एनवा पद ही है, यहाँ ए जो संख्या दर्शा रहा है एनवा पद ही, तो उसका मान क्या है, इतना है। द्वारा परिभाषित अनुक्रम का बीसवां पद क्या होगा, तो ए तो रहेगा इसका बीसवां पद, तो यहाँ एन की जगह पर बीस लिखा जा रहा है, तो जहां जहां एन होगा आपका क्या करेंगे, ये बीस लिख देंगे।
बीस लिख देंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा बीस माइनस वन, ये क्या हो जाएगा दो माइनस बीस, ये क्या हो जाएगा तीन प्लस बीस। अब आइए इसे सॉल्व करते हैं। ये तो हो जाएगा आपका उन्नीस गुणे, ये क्या होगा, ये बीस माइनस बीस में से दो घटेगा तो क्या हो जाएगा अठारह, ये माइनस वाला बड़ा है तो माइनस का चिन्ह लग जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस अठारह, ये कितना हो जाएगा तेईस। अब देखिए ये यहाँ भी प्लस है, ये माइनस है, ये माइनस, तो हमारा तो ऑलरेडी माइनस में आंसर आएगा, क्योंकि माइनस और प्लस का गुणा करेंगे तो ये क्या आएगा, हमें माइनस ही देगा। आपको पता है कि प्लस गुणे माइनस का अगर गुणा होगा तो ये क्या होगा, माइनस ही रहेगा। यहाँ भी प्लस है, यहाँ भी प्लस है, तो गुणा करेंगे माइनस का तो ये तो माइनस ही रहेगा, ये तो फिक्स है। तो इसका मतलब कि विकल्प में जितने प्लस वाले टर्म हैं ये तो गलत होंगे, इसका मतलब कि सी भी आंसर नहीं होगा और डी भी आंसर नहीं होगा। अब बचा क्या, बचा दोनों माइनस वाले टर्म। अब देखिए हमने पढ़ा है इकाई का अंक ज्ञात करना, देखिए दोनों का इकाई का अंक क्या है, अलग अलग है, सेम तो है नहीं, सेम है नहीं, इसका छः है और इसका दो है, तो इकाई अंक ज्ञात कर लें। इकाई अंक ज्ञात करने के लिए क्या करते थे, बस इकाई वाला अंक को देखते थे। इसमें इकाई वाला अंक क्या क्या है, तो ये इकाई वाला अंक है नौ गुणे आठ गुणे तीन, यही इकाई वाला है, आठ नौ बहत्तर, बहत्तर में भी इकाई का अंक क्या है, दो है, दो तिहाई है, इकाई का अंक क्या आ गया, छः आ गया। इसका मतलब कि इसका टोटल मान क्या आ जाएगा, माइनस सात हजार आठ सौ छाछठ, ये हमारा क्या हो जाएगा, क्योंकि इकाई अंक ज्ञात कर लीजिए, आप इकाई अंक ज्ञात कर लिए कि छः है तो विकल्प नंबर ए में ही इकाई का अंक छः है, बी वाला विकल्प में क्या है, दो है, तो ये हो नहीं सकता। इसका मतलब कि ए हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
किसी समांतर ये आपके सामने क्वेश्चन है, 300 से 500 के बीच 7 के गुणज के सभी संख्या के पद ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि 300 कह रहा है कि 300 और 500 के बीच, जो 300 और 500 के बीच कितनी ऐसी संख्याएं हैं, कितनी ऐसी संख्याएं हैं जो क्या है, 7 से पूर्णतः विभाजित है। इसका क्या मतलब है कि 300 और 500 के बीच बीच कितनी संख्याएं हैं जो 7 से पूर्णतः विभाजित है। आइए पहले 300 से और 500 के बीच वह संख्या निकालते हैं। तो ये प्रथम अगर निकालते हैं तो ये क्या करते हैं, इसका रूल है कि 300 में पहले हम 7 का क्या करेंगे, भाग करेंगे। ये क्या होगा, चार बार जाएगा, ये हो जाएगा 28, ये क्या हो जाएगा 2, ये 0 हो जाएगा। फिर ये क्या हो जाएगा, कितना बजाएगा, तो ये जाएगा दो बार। अगर दो बार ले जाते हैं तो ये क्या हो जाएगा, 14 हो जाएगा। इसका मतलब 6 क्या हो रहा है, ये 6 अधिक हो रहा है। जब अधिक हो रहा है तो इसका मतलब कि 300 में से अगर घटा देते हैं, तो अगर 300 में घटाएंगे तो आपका निकलेगा, संख्या आएगा दो सौ चौरानवे। संख्या क्या आएगा, दो सौ चौरानवे। दो सौ चौरानवे जो होगा वह सात से विभाजित होगा, लेकिन हमसे क्या कह रहा है, हमसे कह रहा है कि 300 और 500, 300 और 500 के बीच होनी चाहिए। ये संख्या क्या होनी चाहिए, 300 और 500 के बीच होनी चाहिए। तो इसका मतलब कि इससे अधिक वाली संख्या है। तो जब अगर इस संख्या में अगली संख्या होती है या कोई संख्या निकालनी होती है जस्ट इसके आगे वाली संख्या, जब इस इसमें निकाला जाएगा तो इसमें 300 में कुछ जोड़ा जाएगा तभी तो आगे वाली संख्या निकलेगी। जब जोड़ने वाली बात हो, जब इस 300 में जोड़ा जाएगा, जब कोई अगली संख्या अगर जोड़ने वाली बात हो तो सीधा सीधा क्या करते हैं, इन दोनों का क्या करते हैं, अंतर निकाल लेते हैं, जो शेष है और भाजक का अंतर निकाल लेते हैं। तो शेष और भाजक का अंतर कितना आ रहा है, तो यहाँ देख रहे हैं कि 7 में से 6 घटाएंगे तो अंतर क्या आ रहा है, 1। इसका मतलब कि 300 में अगर 1 जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, तीन सौ एक। जब तीन सौ एक जो है वो क्या होगा हमारा, सात से पूर्णतः विभाजित होगा। इसका मतलब कि एक तो संख्या हमने क्या की, प्राप्त कर ली। तो ये हमारे तीन सौ एक क्या है, वह प्रथम संख्या है जो सात से क्या होगी, कटेगी। तो तीन सौ एक ये प्रथम संख्या। अब ये क्या है, पाँच सौ है। हम निकालते हैं पाँच सौ। पाँच सौ से क्या कह रहा है, पाँच सौ से तो आगे हो नहीं सकता, क्योंकि बीच कह रहा है तो पाँच सौ ही हो या तो पाँच सौ से कम हो। निकालिए सात से ही, ये उनचास हो गया, एक जीरो सात एकम सात, ये क्या तीन शेष बच गया। इसका मतलब कि पाँच सौ में से क्या करेंगे, तीन घटा देंगे, क्योंकि कि पाँच सौ में भाग देने पर ये तीन क्या हो रहा है, एक्स्ट्रा हो रहा है, तो यही एक्स्ट्रा अगर घटा देंगे तो सात से क्या होगा, पूर्णतः विभक्त होगी। तो घटा देते हैं सात, तो पाँच सौ में से सात घटाएंगे तो क्या होगा, ये तो होगा चार सौ संतानवे। इसका मतलब कि ये आ गया तीन, तीन सौ एक और लास्टवीं संख्या आ गई चार सौ संतानवे, चार सौ संतानवे। अगर पाँच, अगर पाँच सौ से अगर थोड़ा सा बड़ा कहता, अगर पाँच सौ से बड़ा कहता तो अब इनका अंतर लेते, अंतर कितना होता, सात में से तीन जाएगा कितना हो जाएगा, ये हो जाता चार। अब इसका मतलब अगली संख्या अगर निकालनी होगी कि अगली संख्या सात से कौन कटेगी, तो ये पाँच सौ क्या हो जाएगा, पाँच सौ चार। जब अगर उस संख्या में जोड़ना होगा तो इन दोनों का अंतर लेकर जो-, जोड़ दीजिए, अगर कम करना हो तो जो शेष आए वो सीधा सीधा घटा दीजिए। जैसे यहाँ देखिए जोड़ना हुआ तो इन दोनों का अंतर लेकर किए, और यहाँ घटाना हुआ तो क्या किए, जो शेष आया सीधा सीधा इसमें से अंतर कर दिए। इसका मतलब हमें ज्ञात हो गया, ये हमारा आ गया प्रथम संख्या। अब ये क्या आ गया, ये आ गया अंतिम संख्या, जिसे यल दर, यल से दर्शाते हैं, अंतिम संख्या आ गया। अब ये सात का गुणज है अर्थात तो सात का पहाड़ा है, तो सात कम सात, सात गुना के चौदह, ये इक्कीस, तो इसका मतलब ये अंतर कितने का है, सात सात का तो अंतर है। अगर सात का गुणज है तो सात सात का अंतर है। तो ये हमारा डी या जो हो गया, ये क्या हो गया, ये हमारा सात। प्रथम पद तीन सौ एक, अंतिम पद चार सौ संतानवे और सर्वांतर कितना हो गया? सात। अब फार्मूला लिख दीजिए कि टी मान लेते हैं कि कितना पद है, तो पद की संख्या नहीं दिया है तो मान लेते हैं कि पदों की संख्या एन है। T N A plus N minus one into D, इसी को एल भी कहते हैं, टी एन को ही एल भी कहते हैं, अंतिम पद कहते हैं। ये हो गया ए तीन सौ एक प्लस एन तो पूछ रहा है तो एन ही रहने देते हैं, डी दिया है, ये सात का पाड़ा है तो सात हो गया, एल कितना दिया है चार सौ संतानवे दिया है। अब एन माइनस वन ये हो गया सात, ये इधर घटेगा चार सौ संतानवे माइनस तीन सौ एक। अब देखिए ये क्या हो गया, माइनस कर दीजिए, ये छः हो जाएगा, नौ हो जाएगा, ये एक हो गया। यहाँ से एन माइनस वन ये क्या है, यहाँ गुणा है, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, ये भाग हो जाएगा, भाग कर दीजिए, ये कितना आ जाएगा, सात दुना के सात दुना के चौदह, सात बाटे छप्पन। इसका मतलब एन कितना आ गया, एन माइनस वन आ गया ना, एन माइनस वन कितना आ गया तो अट्ठाईस हो गया। तो एन पूछ रहा है तो अट्ठाईस, ये माइनस इधर इधर आएगा तो क्या हो जाएगा प्लस अट्ठाईस एक कितना हो गया, एन बराबर कितना हो गया उनतीस। हमसे क्या पूछ रहा है, कितनी संख्या है, तो ये विकल्प नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, विकल्प नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ये बात समझ में आ गई। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए क्या कह रहा है कि समांतर श्रेणी एक तीन पाँच डॉट डॉट का कौन सा पद पचपन होगा, कौन सा पद पचपन पचपन होगा, तो अर्थात कि अं, अंतिम पद कितना दे दिया है, अंतिम पद हमारा पचपन दे दिया है। पूछ क्या रहा है कि कितने पद होंगे, पदों की संख्या पूछ रहा है। प्रथम पद हमारा दे दिया है एक, सर्वांतर निकालने देंगे, तीन में से दो एक जाएगा, कितना हो जाएगा हमारा सर्वांतर निकल गया दो। समांतर श्रेणी दिया ही है, चेक करना तो नहीं है। अब हमसे यन पूछ, ये अंतिम पद तो यल बराबर दे ही दिया है, यहाँ ए दे ही दिया है, यहाँ डी दे ही दिया है, पूछ क्या रहा है, तो पूछ रहा है यन का मान निकाल लीजिए। टी एन का फार्मूला होता है A plus N minus one into D, यही हमारा एल के बराबर भी होता है। ए का मान कितना हो गया तो एक, यन पूछ रहा है, डी कितना दिया है, तो डी दिया है आपका, इनमें से एक जाएगा कितना हो जाएगा दो, और एल का मान कितना दे दिया है, तो ये दिए दिया है हमारा पचपन। अब एक ये घटेगा तो एन माइनस वन ये दो हो जाएगा, ये एक जाएगा इधर प्लस है तो इधर जाएगा माइनस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा चौवन, तो एन माइनस वन जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, ये दो का भाग करेंगे इसमें तो कितना हो जाएगा सत्ताईस। एन बराबर निकालेंगे तो ये माइनस है तो इधर आ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो सत्ताईस प्लस एक ये क्या हो जाएगा हमारा अट्ठाईस। यही हमारा क्या होगा आंसर। अट्ठाईसवां पद जो होगा हमारा क्या हो जाएगा पचपन हो जाएगा। आगे समझ में आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये समांतर श्रेणी हमसे बोल दिया है तो हम तो चेक करेंगे नहीं, सीधा सर्वांतर ज्ञात कर लेते हैं। दूसरा में से पहला पद घटाएंगे तो पंद्रह में से बीस घटाएंगे तो ये हमारा क्या आ जाएगा, ये कहेंगे कि हमारा माइनस पाँच आएगा। ये घटाएंगे ना, पंद्रह में से अगर हम बीस घटाएंगे, द्वितीय पद में से प्रथम पद घटाएंगे तो ये हमारा क्या आ जाएगा माइनस पाँच। ये हमारा डी हो गया सर्वांतर, ये हो गया। प्रथम पद कितना हो गया, तो प्रथम पद हमारा हो जाएगा क्या आपका ए, ए, ए निकल गया है, ए कितना निकल गया है, ये कहेंगे कि बीस निकल गया है। डॉट डॉट का पंद्रहवां पद होगा, एन भी दे दिया है, एन कितना दे दिया है पंद्रह दे दिया है, एन कितना दे दिया है पंद्रह दे दिया है, तो पंद्रहवां पद होगा, तो पंद्रहवां पद निकाल लेते हैं। टी पंद्रह बराबर A plus N minus sorry, अब यहाँ पंद्रहवां पद ज्ञात कर रहे हैं, यहाँ लिख देते हैं पंद्रह minus one into D. A कितना है, ए बीस दिया है तो बीस लिख देते हैं, प्लस पंद्रह में से एक जाएगा, ये हो जाएगा चौदह। डी का मान कितना आया है, तो डी का मान हमारा आ गया माइनस पाँच, ये माइनस पाँच कर दीजिए यहाँ, ये तो बीस हो गया, प्लस चौदह पाँच सत्तर। अब देखिए यहाँ, यहाँ क्या है माइनस है और यहाँ प्लस है, तो प्लस और माइनस का गुणा होता है क्या होता है हमेशा माइनस आता है, ये हो गया माइनस चौदह पाँच सत्तर। इसका मतलब क्या हो गया हमारा, आप कहेंगे कि माइनस पचास हमारा क्या आ गया आंसर आ गया। सत्तर माइनस सत्तर में से बीस जाएगा तो माइनस पचास ही आएगा। इसका विकल्प नंबर बी हमारा क्या हो गया राइट आंसर हो गया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए कह रहा है कि समांतर श्रेणी का प्रथम पद ज्ञात कीजिए। इसमें क्या करना है, हमें प्रथम पद ही ज्ञात करना है। प्रथम पद ज्ञात कीजिए, आठवां पद तथा बारहवां पद क्रमशः उनतालीस तथा उनसठ हो तो ठीक आपको बता दिया गया है, इसे आप सॉल्व कर लेंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए, निम्नलिखित समांतर श्रेणी में कितने पद होंगे? प्रथम पद दे ही दिया है आपको, अंतिम पद दे ही दिया है आपको। सर्वांतर यहाँ से 25 में से बीस घटा लेंगे, सर्वांतर पाँच निकल ही जाएगा। इस प्रकार का सवाल बता दिया गया है, इसको आप सॉल्व कर लेंगे। अब देखिए ये सवाल तो हमने पीछे सॉल्व करा ही दिया था। ये देखिए, तीन अंकों वाली कितनी संख्याएं सात से विभाजित है। ये देखिए, ये बेहतरीन क्वेश्चन है, इसको आइए सॉल्व करते हैं। तो तीन अंकों, तो तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या हो गई? तो तीन अंकों की आप कहेंगे कि सबसे छोटी संख्या हो गई हमारा सौ। अब पूछा जाए कि सबसे बड़ी, तो सबसे बड़ी आप कहेंगे कि नौ सौ निन्यानवे, क्योंकि इससे ऊपर जाएंगे तो चार अंकों की हो जाएगी, अगर इससे नीचे जाएंगे तो हमारा दो अंकों की हो जाएगी। आगे समझ में? अब इसे सात से विभाजित देखना चाहिए, तो सौ में आपको बताए थे कि सौ में नीचे जाएंगे तो दो अंकों की हो जाएगी, तो नीचे जाएंगे नहीं, सौ में जोड़ना पड़ेगा। सौ में सौ में सौ में क्या करिए, पहले सात का भाग करिए, सात एकम सात, ये क्या हो जाएगा तीन सचक अट्ठाईस, अट्ठाईस, ये कितना आ गया दो शेष। तो हमें क्या करना है, हमें क्या करना है, हमें जोड़ना है। घटाएंगे तो अगर इसमें सौ में से दो घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। सौ से क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। जब कम हो जाएगा तो ये तीन अंकों की होगी नहीं, अगर इसमें से एक भी निकाल देंगे तो ये हो जाएगा हमारा क्या, एक अगर कम कर देते हैं तो ये हमारा हो जाएगा क्या आपका निन्यानवे। तो ये निन्यानवे कितने अंक का हो जा रहा है, दो अंकों की, लेकिन पूछ क्या रहा है, हमें तीन अंकों की पूछ रहा है। इसका मतलब ये क्या करेंगे, इन दोनों का अंतर लेंगे, तो इन दोनों का अंतर कितना है, इन दोनों का अंतर आप कहेंगे पाँच है।
दोनों का अंतर कितना है? पाँच है। अगर समझ में? तो इसका मतलब कि पाँच इसमें जोड़ देंगे तो हमारा क्या हो जाएगा? एक सौ पाँच। ये क्या हो जाएगा? एक सौ पाँच। तो एक सौ पाँच क्या होगा? सात से तो कट जाएगा। ये हमारा निकल गई पहली संख्या जो सात से कटेगी। नौ सौ निन्यानवे में तो जोड़ेंगे तो है नहीं, ये क्या करेंगे? घटाएंगे। सात से करते हैं, सात एकम सात, ये क्या बचेगा? दो, चार बार जाएगा, ये हो जाएगा अट्ठाईस, एक, सात दूना के चौदह, ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा हमारा पाँच। अब क्या करेंगे? ये नौ सौ निन्यानवे में पाँच एक्स्ट्रा है, पाँच एक्स्ट्रा है, इसीलिए सात से कट नहीं रहा, तो सात पाँच क्या करें इसमें से घटा दें। जोड़ेंगे तो है नहीं, अगर जोड़ना होता तो हमें क्या करते, तो सात में से पाँच घटा देते, दो आता तो दो जोड़ देते। लेकिन अगर दो जोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा, अगर इसमें एक भी हम जोड़ते हैं तो ये हो जाएगा चार अंकों की, लेकिन हमसे पूछे क्या रहा है, तीन अंकों की। तो क्या करेंगे, नौ सौ निन्यानवे में से सीधा सीधा क्या करेंगे, पाँच कम करेंगे। तो जब पाँच कम करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका इतना। अब देखिए क्या निकल गया हमारा, ये ये निकल गया, ये क्या आ गया हमारा अंतिम पद निकल गया, अंतिम पद निकल गया। डी दिया है, ये सात का पहाड़ा है तो क्या होगा, सर्वांतर डी ही होगा, ये कंफर्म हो गया। अब टी एन का पूछ रहा है संख्या, कितनी संख्या, संख्या मतलब कि एन, एन, एन पूछ रहा है। तो टी एन बराबर आप जानते हैं A plus N minus one into ये क्या टी, यही इसी को एल भी लिख सकते हैं, यही अंतिम पद बा, एनवा पद मतलब कि अंतिम पद ही होता है। ये हो गया ए के स्थान पे कितना 105 प्लस एन, तो पूछ रहा है एन माइनस वन, डी का मान कितना है, ये जब सात का पहाड़ा है, जब सात का ही पहाड़ा है तो सर्वांतर कितना होगा, सात ही होगा। अंतिम पद कितना दिया, नौ सौ, इतना कंफर्म हो गया। अब देखिए एन माइनस वन सेवन, अगर ये घटेगा इधर एक सौ पाँच हो, ये घट कर कितना हो जाएगा, ये चौदह हो जाएगा, नौ हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा।
ये समझ में आया? ये है, सॉरी, ये हमारा आठ हो जाएगा, ठीक, नौ में से एक जाएगा, आठ हो जाएगा। अब एन माइनस वन अगर निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, सात का भाग कर देंगे, तो सात का भाग करेंगे तो सात एकम सात, सात दूना के चौदह, दस सत्ते उनचास। इसका मतलब ये कितना हो गया हमारा, ये आ गया एन माइनस वन एक सौ सत्ताईस। एन का मान ही, एन पूछ रहा है कि एन कितना होगा, तो एक सौ सत्ताईस, ये माइनस है तो इधर जाएगा तो ये प्लस हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस। इसका मतलब, इसका मतलब कि तीन अंकों वाली कितनी संख्याएं सात से विभाजित है, तो आप कहेंगे कि ये कितनी है, एक सौ अट्ठाईस। एक सौ जो अट्ठाईस संख्याएं हैं, तो एक सौ अट्ठाईस संख्याएं हैं, वह तीन अंकों वाली जो सौ और नौ सौ निन्यानवे के बीच जो सात से विभाजित होने वाली संख्या है वो कितनी है, एक सौ अट्ठाईस। या तीन अंकों की संख्याओं में सात से विभाजित होने वाली संख्या एक सौ अट्ठाईस है। ठीक है, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये देखिए, कह रहा है कि AP, AP बताया गया था, संक्षिप्त नाम क्या है, AP. कह रहा है कि तीन पंद्रह सत्ताईस उनतालीस का कौन सा पद उसके चौवनवें पद से एक सौ बत्तीस अधिक है, उसके, उसके चौवनवें पद से एक सौ बत्तीस अधिक है। तो हम मान लेते हैं कि कौन सा पद, इसका पूछ रहा है कि इसका कौन सा पद, इसी का कौन सा पद ना, तो हम मान लेते हैं कि इसका यनवा पद, इसका पदों की संख्या मान लेते हैं, पदों की ये संख्या मान लेते हैं एन। ठीक, ए हमें दिया है, ए दिया है तीन, ठीक, चौवनवे पद से एक सौ बत्तीस अधिक है, तो इसका मतलब क्या हो रहा है, हम मान लेते हैं कि जो टी एन है उसके चौवनवे पद से, इसके चौवनवे पद से कितना अधिक है, एक सौ बत्तीस अधिक है। ये तो कह रहा है, क्वेश्चन क्या है, कह रहा है कि यदि AP समांतर श्रेणी तीन पंद्रह सत्ताईस उनतालीस का कौन सा पद, तो मान लेते हैं कि इसका एनवा पद।
उसके मतलब इसी इसी पद के चौवनवें पद से, ये चौवनवा पद हो गया, चौवनवें पद से एक सौ बत्तीस क्या है, अधिक है। यही जो टी एन है उसके चौवनवें पद से एक सौ बत्तीस अधिक है, या दोनों पदों में का अंतर कितना है, एक सौ बत्तीस है। तो इसके लिए प्रथम पद क्या हो गया, तो प्रथम पद तो कहेंगे कि आप तीन हो गया, ठीक है, plus N minus one into D, D निकालना होगा तो पंद्रह में से तीन जाएगा, ये कितना हो जाएगा, ये कहेंगे कि ये तो हमारा हो गया बारह। ये समझ में आ गया, प्रथम पद plus N minus one into D, D यहाँ निकालेंगे तो ये डी कितना हो जाएगा हमारा, पंद्रह में से तीन जाएगा कितना क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा। आइए ये माइनस, ये तो तीन हो जाएगा प्रथम पद प्लस ये चौवन है तो एन माइनस वन ही होता है तो चौवन में से एक जाएगा, ये क्या हो जाएगा आपका तिरपन गुणे ये क्या है डी, डी कितना है तो कहेंगे कि ये हो गया हमारा बारह, ये हमारा क्या है एक सौ तीस, ये कंफर्म हो गया। ये क्या होगा तीन प्लस एन माइनस वन, ये तो बारह हो गया, ये तीन हो गया, ये गुणा कर देते हैं, बढ़ते हैं छत्तीस, ये देखिए ये तो माइनस हो गया, ये प्लस ये माइनस, ये भी क्या हो जाएगा, चिन्ह खुलेगा तो अंदर का चिन्ह बदल जाएगा ना, ये कोष्टक खुलेगा तो ये माइनस हो गया, ये भी क्या हो गया माइनस हो जाएगा। बढ़ते हैं छत्तीस, बारह पाँच साठ, साठ तीन तिरसठ, ये हो गया, यही एक सौ बत्तीस हो गया। अब देखिए ये तीन से तो ये तीन कैंसिल हो गया, प्लस माइनस, अब एन माइनस वन ये हो गया आपका बारह, अब ये माइनस इधर जाएगा तो ये प्लस हो जाएगा, तो एक सौ बत्तीस प्लस छः सौ छत्तीस, ये कितना होगा, ये इतना हो गया। एन माइनस वन अगर निकालेंगे तो ये गुणा है इधर तो इधर क्या होगा, भाग हो जाएगा, बारह छक बहत्तर, ये बहत्तर हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा?
और चौक अड़तालीस। इसका मतलब कि एन माइनस वन बराबर कितना हो गया, ये हो गया हमारा चौंसठ। तो एन माइनस वन बराबर ये हमारा चौंसठ हो गया, तो एन बराबर हम निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा, तो चौंसठ प्लस एक, ये क्या हो जाएगा हमारा, ये हमारा हो जाएगा पैंसठ। इसका मतलब कि कौन सा पद, तो पैंसठवां जो पद होगा वह चौवनवें पद से एक सौ बत्तीस अधिक होगा। इतना कंफर्म हो गया। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए ये क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि यदि किसी AP का सत्रहवां पद उसके दसवें पद से सात अधिक है तो सर्वांतर ज्ञात कीजिए। आप ज्ञात कर लेंगे, सेम टू सेम वही क्वेश्चन है, सर्वांतर पूछ रहा है, तो आइए ज्ञात कर लेते हैं। तो क्या कह रहा है कि किसी का सत्रहवां पद उसके दसवें पद से, कितने पद से, दसवें पद से कितना अधिक है, सात अधिक है, ये तो कह रहा है। तो इसमें क्या क्या नहीं दिया है, तो हमें क्या नहीं दिया है, ए नहीं दिया है, प्रथम पद नहीं दिया है, क्या नहीं दिया है, सर्वांतर डी नहीं दिया है, ए और डी नहीं दिया, तो ए और डी हम मान लेते हैं। तो प्रथम पद ए, सत्रहवां पद निकालेंगे तो सत्रह में से एक जाएगा सोलह डी, ये तो सत्रहवां पद हो गया हमारा। इसी प्रकार ये दसवां पद निकालेंगे, ए प्लस दस में से एक जाएगा नौ डी, ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा दसवां पद हो गया, यही बराबर हमारा सात दिया है। जब ये कोष्टक खुलेगा ए प्लस सोलह डी, यहाँ क्या हो जाएगा, ये माइनस ए हो जाएगा, ये माइनस क्या हो जाएगा, नौ डी हो जाएगा, ये हमारा क्या हो जाएगा सात। यहाँ ए से ए ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो सोलह डी में से नाइन डी घटेगा, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा सात डी, ये हो गया हमारा सात। डी बराबर क्या हो जाएगा, तो डी बराबर सात बटा में सात, इसका मान क्या हो जाएगा एक। डी का मान कितना आ गया एक, तो विकल्प नंबर एक हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इस सवाल को रिपीट हो गया है, आप सॉल्व कर लेंगे। क्या पूछ रहा है, दस से बड़ा और दो सौ पचास से छोटा चार से विभाजित होने वाली कितनी संख्याएं हैं, ये पूछ रहा है। देखिए ये पूछ रहा है कि आपसे दस और 250, ये हमें सीमा दे दिया है 10 और 250, इनके क्या होना चाहिए, इनके बीच में होना चाहिए, 10 और 250 के बीच होना चाहिए। तो 10 के बाद कौन सी संख्या 4 से, तो ये बहुत छोटी संख्या तो निकल आप बता सकते हैं कि चार तीन बारह, ये क्या होगी, ये 12 जो संख्याएं होगी वो क्या होगी, वो 4 से कटेगा। ठीक, अब 250 से छोटा देख लेते हैं, 4 से भाग करेंगे, चार पचे बीस, चार पचे बीस, ये पाँच हो गया, ये पचास हो गया, चार छके ये क्या हो जाएगा, एक बार और ले जाइए, चार छके चौबीस, ये एक हो गया, ये जीरो हो जाएगा, ये क्या होगा, चार दूना के आठ, ये कितना शेष बच जाएगा, ये दो शेष बच जाएगा। तो 250 में से दो घटा देंगे, क्योंकि जोड़ना होता, अगर हमें जोड़ना होता या आगे वाली संख्या प्राप्त करना होता तो चार में से दो घटा देते तो दो आता है, ये दो जोड़ देते अर्थात दो सौ बावन जो होता है वो चार से क्या होता है, कटता है। लेकिन हमें पूछ रहा है कि 250 से कम ही होना चाहिए, इसके बीच में होना चाहिए, अर्थात कि इससे कम ही होना चाहिए। तो ये क्या करेंगे, 250 में से दो क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। इसका मतलब कि 248 जो होगा वो क्या होगा हमारा, 248 जो होगा वो क्या होगा, चार से विभाज्य होगा। इसका मतलब कि ये तो हमारा हो गया प्रथम पद, ये हो गया अंतिम पद, और चार का पहाड़ा है तो डी हमारा हो गया चार। अब पूछ क्या रहा है कि कितने पद होंगे या कितने गुणज होंगे, तो कितने गुणज होंगे तो हम मान लेते हैं एन गुणज होंगे, तो टी एन। इसका फार्मूला क्या होगा, A plus N minus one into D, इसी को एल भी कहते हैं। ए दिया है कितना, बारह, एन पूछ रहा है, डी दिया है आपका चार, एल दिया है दो सौ अड़तालीस। तो यहाँ एन माइनस वन गुणे चार अगर निकालेंगे, ये बारह यहाँ प्लस है, इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, दो सौ छत्तीस हो जाएगा। एन माइनस वन अगर निकालेंगे तो यहाँ चार से भाग कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, चार पचे बीस, चार नवा छत्तीस, एन बराबर कितना हो गया, ये माइनस इधर जाएगा तो पचास हो जाएगा, सॉरी साठ हो जाएगा। अतः साठ संख्याएं ऐसी होंगी जो चार से क्या होगा, विभाजित होगा, दस और दो सौ पचास के बीच में।
तो समांतर श्रेणी का व्यापक पद आप लोग को समझ में आ गया होगा। आप पदों की संख्या निकाल लेंगे या ये निकाल लेंगे, प्रथम पद निकाल लेंगे या अंतिम पद निकाल लेंगे या सर्वांतर निकाल लेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।